हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म bscbiowallah में। स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको शुगर यील्डिंग प्लांट के बारे में बताया था कि कौन कौन से ऐसे प्लांट हैं जिनसे शुगर पाया जाता है। फिर उसके बाद मैंने बताया कि ऐसे कौन से प्लांट हैं जिनसे स्टार्च प्राप्त किया जाता है, यानी कि स्टार्च यील्डिंग प्लांट के बारे में प्रीवियस क्लास में मैंने आपको बताई थी। आज इस लेक्चर में स्टूडेंट मैं आपको फाइबर यील्डिंग प्लांट के बारे में बताऊंगा कि कौन कौन से प्लांट हैं जिनसे फाइबर प्राप्त होता है। ठीक, फाइबर प्राप्त होता है उन प्लांट के बारे में बताएंगे हम आपको। जैसे आपको हम बताएंगे sunhemp के बारे में, ठीक, कॉटन के बारे में, पटसन के बारे में, क्वार के बारे में, ठीक, यानी कि पटसन जिसको पिटुआ लोग बोलते हैं, ठीक, sunhemp सनई के बारे में, कॉटन यानी कि कॉटन के बारे में, और कोयर यानी कि नारियल के बारे में, जिनसे हमें फाइबर प्राप्त होता है। ठीक, तो फाइबर देखिए, हमको जो फाइबर होता है वो प्लांट के फ्लोएम से प्राप्त होता है। ठीक, बहुत सारे प्लांट हैं जिनसे प्राप्त होता है। ठीक, तो यही इस बात में हम आपको बताएंगे कि the fibre are obtained from phloem. जो फाइबर होता है जिससे रस्सी बनाई जाती है, कपड़े बनाए जाते हैं, ठीक, कपड़े बनाए जाते हैं, रस्सियाँ बनाई जाती है, डिफरेंट टाइप के मटेरियल बनाए जाते हैं, वो फ्लोएम से प्राप्त होते हैं। ठीक, या फिर आप कह सकते हैं बेस्ट फाइबर से प्राप्त होते हैं। ठीक, तो बहुत सारे प्लांट हैं जिनसे फाइबर प्राप्त किया जाता है, जैसे आपका sunhemp, पटसन, कॉटन, क्वेयर, ETC। ठीक, तो आज हम आपको कुछ यानी कि फाइबर प्लांट के बारे में बताएंगे, जैसे sunhemp के बारे में आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। देखिए, ये जो sunhemp होता है, ठीक, जो ये sunhemp है यह एक प्लांट है, सनई, जिसको हम लोग गांव में इसको सनई बोला जाता है, sunhemp को, इसी sunhemp को, ठीक, जिनसे क्या होता है, फाइबर प्राप्त किया जाता है। ठीक, फाइबर प्राप्त किया जाता है, ठीक, इस पटसन से, सॉरी सनई या फिर sunhemp से। ठीक, sunhemp से क्या प्राप्त किया जाता है, sunhemp से आपको बता दें, आप सबको बता दें, sunhemp जो है वह जो प्लांट है इसे फाइबर प्राप्त किया जाता है। ठीक, तो जो ये sunhemp है जिसको गांव में सनई कहते हैं, ठीक, यह एक प्लांट है। प्लांट इसका कैसा होता है पहले वो समझ लीजिए। जो इसका प्लांट होता है वो हल्का, जो इसका स्टेम होता है वो ग्रीन होता है। जो इसका फ्लावर होता है, ठीक, फ्लावर होता है वो येलो इन कलर होता है। ठीक, फ्लावर येलो इन कलर होता है। ठीक, जो आपका ये sunhemp है या फिर सनई है, ये इसका बॉटनिकल नेम क्या है? क्रोटोलेरिया जुनिया, ठीक, क्रोटोलेरिया जुनिया इसका बॉटनिकल नेम है, जो फैमिली फेबेसी फैमिली के पेपेलियोनेसी से बिलोंग करता है, ठीक। अब बात करते हैं कि यह कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो आपका जो sunhemp या फिर सनई है, यह वर्ल्ड में लगभग हर जगह प्राप्त पाया जाता है, यानी कि सभी देशों में पाए जाते हैं। और इंडिया में कहाँ पाया जाता है? तो इंडिया में अगर बात करें इंडिया में, तो ये आपका sunhemp ये भी लगभग हर जगह पाया जाता है। यूपी में पाया जाता है, बिहार में, महाराष्ट्र में, एमपी में, तमिलनाडु में, ठीक, हर जगह ये पाए जाते हैं। अब बात करते हैं कल्टीवेशन। जो आपका प्लांट है sunhemp का, सनई का, उसको किस प्रकार से ग्रो कराया जाता है, किस प्रकार से उसका कल्टीवेशन होता है। तो आपको मैंने बताया कि यह फ्लोएम फाइबर यानी कि फ्लोएम से प्राप्त किया जाता है, ठीक, यानी कि जो इसका फ्लोएम होगा वो कमर्शियली इम्पॉर्टेंट पार्ट होगा, ठीक। और मैंने बताया क्या, जो ये आपका ये प्लांट होता है sunhemp का, सनई का, ये ग्रीन कलर का होता है, ग्रीन कलर का होता है तभी इसमें फ्लोएम पाया जाता है, इसी कारण इसमें फ्लोएम होता है, ठीक, जाइलम और फ्लोएम पाया जाता है इसमें। उसके बाद जो इसका फ्लावर होता है, फ्रूटिंग होती है, वो कमर्शियली इम्पोर्टेंट नहीं होती। जो इसका कल्टीवेशन मैंने बताया कि ये एक खरीफ क्रॉप है। खरीफ क्रॉप का मतलब इसको सितंबर का क्या बोल सकते हैं आप, जुलाई में इसको बोया जाता है, जो लगभग सितंबर या अक्टूबर के महीने तक तैयार हुआ जाता है, ठीक। कहने का मतलब ये 3 से 4 महीने में तैयार हो जाती हैं, ठीक। यह एनुअल प्लांट है, क्या है, एक प्रकार का एनुअल प्लांट है, जो लगभग 1 से 2 मीटर, मान के चलिए 2 मीटर लंबा होता है, लगभग 5 से 6 फीट ये इसकी लंबाई होती है, जिसमें इसका जो फाइबर होता है फ्लोएम, वो कमर्शियली इम्पॉर्टेंट होता है, ठीक। यही बात आपको समझनी थी। अब बात करते हैं कि जो आपका फ्लोएम मिला, ठीक, कल्टीवेशन किया आपने, ठीक, वहाँ से प्लांट से आपका क्या मिला, फ्लोएम मिला, प्लांट मिल गया। उस प्लांट से कैसे फ्लोएम को प्राप्त किया जाएगा। सपोज करिए आपने प्लांट लगाया, ठीक, ये प्लांट ग्रो करा दिया, 3-4 महीने बाद ये मेच्योर हो गए, मेच्योर होने के बाद इसमें फ्लावरिंग हुई। अब कैसे इससे आप फाइबर को सेपरेट करेंगे, इस प्लांट से कैसे फाइबर को निकालेंगे, उस प्रक्रम को आप हम आपको बताते हैं, ठीक।
देखिए क्या होगा इसमें, सबसे पहले मान लीजिए आपका जो प्लांट है वो मैच्योर हो गया, ठीक। अब हम उसके रेटिंग करेंगे। रेटिंग करने का मतलब इसको हार्वेस्टिंग करेंगे, ठीक। पहले इसको काटेंगे, प्लांट ग्रो हो गया, मैच्योर हो गया, तब इसको क्या करेंगे, काटेंगे, ठीक, क्योंकि हमको फाइबर निकालना है। सपोज करिए प्लांट बड़ा है तो इसके बेस से हम लोग इसको कट कर लेंगे, इसके स्टेम के बेस से, यानी कि स्टेम्स के हल्के ऊपर से इसको कट कर लिया जाएगा, ठीक। कट कर लिया गया, उसके बाद इसको छोटे छोटे बंडलों में बांध दिया जाएगा, ठीक। छोटे छोटे टाइट करें, यानी कि बांध दिया जाएगा, किसमें, छोटे छोटे बंडलों में। अब क्या किया जाएगा, अब छोटे छोटे बंडल बन गए, अब उसको क्या करेंगे, जिस भी प्लेस से काटा गया, यानी कि अगर खेतों से काटा गया तो वहाँ पे उसको छोड़ देंगे, ठीक। यानी कि स्टेम को आप छोटे छोटे बंडल बांध दिए, उसमें फ्लावरिंग है, फ्रूटिंग है, सब कुछ चीज़ें आप वैसे बांध के छोड़ देंगे कुछ दिन के लिए, 2 या 3 दिन के लिए। उससे क्या होगा, वो हल्का सूखेगा, जो उसमें लीफ होंगी वो वहाँ पे झड़ जाएंगी, यानी कि वो लीफलेस हो जाएगा, ठीक। लीफलेस हो गया। अब जो आपका sunhemp या फिर सनई है उसमें ऐसा दिखेगा कि उसमें एक भी पत्ती नहीं है, केवल आपको स्टेम देखने को मिलेगा, ठीक। स्टेम देखने को मिला। फिर उसके बाद क्या करेंगे, इसको यानी कि इसके बंडल को, स्टेम के बंडल को कहाँ रख देंगे, muddy stank water. Muddy stank water यानी कि जहाँ पे गंदा पानी हो और पानी स्थिर हो, ठीक, वहाँ पे रख देंगे फॉर फाइबर रेटिंग, फाइबर प्राप्त करने के लिए, ठीक। इस प्रोसेस में क्या होगा, आप जो बंडल बनाए थे मडी वाटर में रख दिया, जो पानी स्थिर है उसमें लगभग आप 3 से 4 दिन उसी में उसको रख देंगे डुबो के, ठीक। जैसे 3 या 4 दिन बीतेगा उसको क्या करेंगे आप, उस गंदे पानी से निकाल लेंगे। उस पानी से निकाल करके आप उसको फ्रेश वाटर में, फ्रेश वाटर करने का मतलब आप तालाबों के किनारे या फिर नदियों के किनारे उसको ले जाएंगे, या फिर अगर आपके पास सुविधा है तो फ्रेश वाटर में क्या करेंगे, उसके फ्रेश वाटर के सरफेस पे उसको क्या करेंगे, बीट करेंगे, उसको क्या करेंगे, पीटेंगे हल्का हल्का, हल्के हाथों से, यानी कि उसको वाश करेंगे। किस कैसे वाश करेंगे, पीट के, यानी कि वाटर सपोज करिए ये वाटर है, वाटर के सरफेस पे इस पे बीट करेंगे, पीटेंगे, जिससे वो साफ हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा, ठीक। और क्या होगा, और जो आपका स्टेम होगा वो हल्का लूज हो जाएगा, ढीला हो जाएगा, यानी कि जो स्टेम है, स्टेम में जो रेशे हैं, फाइबर है ऊपर की तरफ, वो हल्के लूज हो जाएंगे। ठीक, सपोज करिए आपका ये स्टेम है मोटा सा, जब आप इसको पीटेंगे तो ये थोड़ा सा ऐसे ऐसे लूज हो जाएगा। ठीक, ऐसे ऐसे लूज हो जाएगा। अब ये लूज हो जाएगा, उसके बाद क्या करेंगे, इसको हम सनलाइट यानी कि सूर्य के प्रकाश में रख देंगे सूखने के लिए, ठीक, हाथों के द्वारा। उसके बाद अब ये सूख गया हल्का हल्का। जब सूखा तो इस प्लांट को आप उठाएंगे, सूखे हुए प्लांट को हल्का सा सूख गया। अब ये प्लांट है, सपोज करिए इसका स्टेम है। अब इस स्टेम में यहाँ से पकड़ेंगे, यहाँ से ये हल्का ढीला रहेगा, यानी कुछ इस तरीके से रहेगा, तो ये पकड़ने लायक हो जाएगा। यहाँ से आप जब इसके एक रेशे को पकड़ेंगे तो आप जब इसको खींचेंगे, ठीक, जैसे इसको आप खींचेंगे तो ये धीरे धीरे यहाँ से अलग होता चला जाएगा। ठीक, यानी कि यह है। ठीक, सपोज करिए ये इस पर एक लगा हुआ है, ये जब आप इसको खींचेंगे तो ये बाहर की तरफ ऐसे निकल जाएगा। ठीक, कैसे निकलेगा वो समझिए। सपोज करिए आपने इसको बीट किया, अब आप इसको निकालना चाहते हैं, ठीक, इसमें लगा हुआ है ये, जब आप इसको खींचेंगे तो ये धीरे धीरे से बाहर की तरफ निकल जाएगा। ठीक, तो ये आसानी से निकल भी जाता है। उसके बाद क्या करेंगे, अब इसको सुखा देंगे, जो आपका रेशा मिला अब उसको सुखा देंगे। आगे चल के इसको क्या करेंगे, बंडल बना सकते हैं इसका। ठीक, फिर उसका आप लोग बंडल बनाएंगे, यानी कि ये जो रेशा निकला ऐसे ऐसे इसको बंडल बना देंगे। बंडल बनाएंगे तब उसको क्या करेंगे, अब उस बंडल को जो वहाँ पे मिल होगी इसकी वहाँ पे दे देंगे। अब उससे क्या बनाएंगे, डिफरेंट टाइप के क्या कह सकते हैं आपकी sunhemp के द्वारा टेंसाइल स्ट्रेंथ कपड़ा बनाएंगे, ठीक, सेलुलोज बनाएंगे, ठीक, केमिकल सेलुलोज बनाएंगे, डिफरेंट टाइप के क्लॉथ को बनाएंगे। ठीक, तो उससे ये सारी चीज़ें बनाई जाएंगी। ठीक, आइए समझते हैं क्या क्या करेक्टर होता है फाइबर का, sunhemp फाइबर का। जो sunhemp फाइबर होता है, ठीक, ये कैसे होते हैं, लॉन्ग होते हैं, स्ट्रांग होता है। ठीक, मान लीजिए फाइबर है तो वो थोड़ा लंबा होगा, स्ट्रांग होगा, मजबूत होगा, टिकाऊ होगा, ड्यूरेबल होगा, टिकाऊ होगा, विथ ग्रेट टेंसाइल स्ट्रेंथ, यानी कि उसमें तन्यता की भी क्षमता होगी। दूसरा पॉइंट है, it is chemically composed of cellulose. जो आपका sunhemp फाइबर होता है उसमें सेलुलोज पाया जाता है। ठीक, क्या पाया जाता है, सेलुलोज पाया जाता है। ठीक, अब समझते हैं use of fibre, sunhemp fibre का क्या यूज होता है। तो आपको पता है जो इसका फाइबर होता है इसके द्वारा आप ऊनी, ठीक, क्लॉथ बना सकते हैं, ठीक, रेशेदार कपड़े, रस्सी इसके बनाई जाती है, रोप बनाई जाती है, rope making, rope and gunny cloth. ठीक, और क्या बनाया जाता है, गनी क्लॉथ। गनी क्लॉथ का मतलब क्या होता है वो समझिए।
जो बंदूकें होती हैं, ठीक, बंदूकें जिसमें रखी जाती हैं उसका कपड़ा बनाया जाता है, यानी कि जैसे कह सकते हैं आपकी जो बंदूकें पाई जाती हैं, ठीक, उसके लिए बंदूक किसमें रखा जाएगा, तो उसके लिए sunhemp के द्वारा क्लॉथ बनाया जाता है। ठीक, तो मैंने बताया इससे रस्सी बनाया जाता है और गनी क्लॉथ बंदूकों के लिए कपड़े बनाए जाते हैं। और इसका उपयोग कहाँ होता है, सिगरेट बनाने में और टिश्यू पेपर। जो आपका सिगरेट होता है, सिगरेट, ठीक, पीने वाला सिगरेट होता है, सपोज करिए ऐसे है वो, ठीक ऐसे, ठीक ऐसे, ये जो ऊपर का इसका कवरिंग होता है वाइट कलर का या फिर ब्राउन कलर का, जिस भी कलर का होता है, वो किसका बना होता है, जो इसकी कवरिंग होती है वो sunhemp यानी कि इसी सनई की बनी होती है। ठीक, तो ये मैंने कुछ पॉइंट के बारे में बताया आपको sunhemp जो फाइबर यानी कि जो आपके सिलेबस पे था। मैंने बताया कि जो आपका सनई है यानी कि sunhemp है, इसका बॉटनिकल नेम क्रोटोलेरिया जुनेई है, जो फेबेसी के पैपेलियोनिएसी फैमिली से बिलोंग करता है। डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, ये वर्ल्ड में लगभग हर जगह पाए जाते हैं और जनरली हर कंट्री में पाया जाता है। इंडिया में मैंने बताया कहाँ पे पाया जाता है। कल्टीवेशन का मैंने बताया प्रोसेस कि सबसे पहले इसको, ये क्रॉप है यानी कि खरीफ की क्रॉप है, इसको जून या जुलाई में आप इसको बो देते हैं, जब लगभग ये सितंबर अक्टूबर के महीने तक तैयार हो जाता है। ये हर प्लांट होता है, यानी कि हरा भरा होता है, हर भाई एनुअल प्लांट होते हैं जो लगभग 2 से 3 मीटर का होता है। ठीक, और क्या होते हैं, जो इसका फाइबर होता है वो कमर्शियली इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि फाइबर से ही डिफरेंट टाइप की चीज़ें बनाई जाती है। फिर मैंने बताया प्रोसेस ऑफ रेटिंग सेपरेशन, किस प्रकार से सेपरेशन करेंगे आप फाइबर का, उसको किस में मतलब स्टेप पे रखा गया उसी की रेटिंग कहते हैं। ठीक, यानी कि सबसे पहले क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, वो रेटिंग हो गया। किसका रेटिंग करेंगे, सेपरेशन ऑफ फाइबर का, फाइबर का रेटिंग करेंगे। ठीक, तो मैंने बताया कि सबसे पहले जो आपका फाइबर होगा, ठीक, उस फाइबर का स्टेम होगा उसको हार्वेस्ट किया जाएगा। ठीक, हार्वेस्ट करेंगे काटा जाएगा, आपका प्लांट तैयार है, उसको बंडल बनाया जाएगा, फिर बंडल बना के उसके बाद खेतों में छोड़ दिया जाएगा, यानी कि उसका जो लीफ वगैरह है वो सब झड़ जाए। झड़ने के बाद क्या होगा, उसको ले जाएंगे मडी वाटर में, उसको डुबो देंगे 2-3 दिन के लिए, मडी वाटर नहीं गंदे पानी में। फिर उसको वहाँ से निकालेंगे, निकालने के बाद उसको फ्रेश वाटर में बीट करेंगे, पीटेंगे। पीटने के बाद उसका जो फ्लोएम होगा यानी कि जो स्टेम होगा वो लूज हो जाएगा, लूज हो जाएगा। फिर उसके बाद उसको क्या करेंगे, वहाँ से उसके जो कि 3-4 दिन तक उसको पहली बात मडी वाटर में रखेंगे। ठीक, 3-4 दिन के बाद जब निकालेंगे तो उसको फिर क्या करेंगे, फ्रेश वाटर में उसको बीट करेंगे। बीट करने के बाद क्या करेंगे, उसको बीट करेंगे, ठीक। बीट करने के बाद उसके बाद उसको हम लोग वो लूज हो जाएगा, उसका स्टेम लूज हो जाएगा। लूज होने के बाद उसके सरफेस को यानी कि जो उस पर फ्लोएम है यानी कि जो रेसे है उसको आप लोग निकाल लेंगे एक एक करके, ठीक। फिर उसको सनलाइट के प्रेजेंस में रख देंगे। सनलाइट के प्रेजेंस में जैसे ही आप रखेंगे तो क्या होगा, वो हल्का सा सूखेगा। उसके बाद उसको बंडल बना देंगे। बंडल बनाने के बाद उसको आप क्या करेंगे, उसे फाइबर यानी कि तैयार करेंगे। उसे जो भी चीज़ें बनानी है आप उसको बनाएं। अब जो sunhemp होता है उस पर क्या क्या चीज़ें पाई जाती है, मैंने बताया कि वो थोड़ा वाइट कलर का होता है, स्ट्रांग होता है, मजबूत होता है, टिकाऊ होता है, ठीक, ग्रेट टेंसाइल होता है, काफ़ी उसमें तन्यता भी होती है। उसके बाद मैंने बताया कि इसमें सेलुलोज पाया जाता है। उसके बाद मैंने बताया कि क्या क्या यूज होता है, तो मैंने बताया कि रस्सी बनाने में, गनी क्लॉथ बनाने में, कपड़े बनाने में, बंदूकों के कपड़े बनाने में, और इसका उपयोग सिगरेट, टिश्यू पेपर और डिफरेंट यूजेज है जो मैंने आपको बताया, ठीक। अब अगले लेक्चर में मैं आपको जूट या पटसन के बारे में बताऊंगा कि जूट को किस प्रकार से कल्टीवेट किया जाता है, ठीक। यानी कि ये भी एक क्या है, फाइबर यील्डिंग प्लांट है, जिसके बारे में मैं आपसे कल डिस्कस करूंगा, ठीक। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। अगले लेक्चर में इसी के बारे में आपसे हमारी चर्चा होगी। अगर आपकी कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरीज है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। देखिए जो ये सारी टॉपिक चल रही है बहुत ही ईजी टॉपिक है, ठीक, जिसमें बहुत कम ऐसी चीज़ें हैं जिसको आपको समझाना पड़ेगा, ठीक। इसीलिए थोड़ी स्लो वीडियो बन रही है, काफ़ी मतलब उतना लंबा वीडियो नहीं बन पा रहा है, ठीक। क्या इसमें समझाया जाए, कुछ समझाने लायक चीज़ें हैं नहीं, फिर भी आपको जो होता है उतना बता दिया जाता है, ठीक। तो आपने जूट या पटसन देखा होगा, कल इसी के बारे में हम लोग समझेंगे, ठीक।